Hello friends, welcome to my channel Swati's Rasoi. आज मैं बनाने जा रही हूँ masala bhindi. वैसे तो भिंडी बहुत कम लोग खाना पसंद करते हैं, लेकिन आप अगर भिंडी को इस तरह से बनाएंगे तो जो भिंडी नहीं भी खाते हैं वो भी इसे बड़े चाव से खाएंगे। आप इसे रोटी, पूरी, पराठा, चावल के साथ सर्व कर सकते हैं। इसे बनाना बहुत ही आसान है और यह बहुत ही स्वादिष्ट बनता है। आप इस recipe को ज़रूर ट्राई कीजिए। recipe देखने के लिए पूरी वीडियो को देखिए। आपको अच्छी लगे तो लाइक कीजिए, अपने फ्रेंड और रिलेटिव में से शेयर कीजिए और अगर आपने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कीजिए।
सब्सक्राइब करने के लिए रेड बटन को प्रेस कीजिए, उसके बाद बेल आइकॉन को दबा दीजिए, जिससे मेरी आने वाली सभी वीडियो को आप सबसे पहले देख पाएंगे।
इसके लिए हमें चाहिए ढाई सौ ग्राम भिंडी, जिसे अच्छे से धोकर कपड़े से पोंछकर इसका पानी सुखा लिया है। इसे दो इंच के टुकड़ों में काट लिया है और बीच से इसे चीरा लगा लिया है। यह देखिए, एक मीडियम साइज प्याज बारीक कटा हुआ, एक टमाटर कटा हुआ, पाँच से छः लहसुन बारीक कटे हुए, तीन हरी मिर्च लंबाई में कटी हुई, आधा चम्मच नमक या टेस्ट के अकॉर्डिंग, आधा छोटा चम्मच हल्दी पाउडर, एक चम्मच धनिया पाउडर, आधा चम्मच जीरा पाउडर, आधा चम्मच गरम मसाला, आधा चम्मच अमचूर पाउडर, थोड़ी सी मेथी, आधी चम्मच पीली सरसों या आप काली सरसों भी ले सकते हैं, दो बड़े चम्मच सरसों का तेल। एक कढ़ाई में तेल गरम करेंगे। तेल गरम हो गया है। अब इसमें डालेंगे भिंडी और इसे हम मीडियम फ्लेम पर फ्राई करेंगे। भिंडी फ्राई हो गया है। अब हम इसे एक प्लेट में निकाल लेंगे। भिंडी निकाल लिया है। अब कढ़ाई में थोड़ा और तेल डालेंगे। डालेंगे मेथी दाना, सरसों। सरसों जब चटक जाए तब इसमें डालेंगे प्याज।
लहसुन, हरी मिर्च और इसे भूनेंगे। इसे चलाते हुए प्याज के गोल्डन ब्राउन होने तक भूनना है। प्याज भुन गया है। अब इसमें डालेंगे टमाटर। टमाटर डालने के बाद इसमें नमक डाल देंगे, जिससे टमाटर जल्दी से गल जाए। अब इसे ढककर टमाटर के गलने तक पकाएंगे। टमाटर गल गया है। अब इसमें डालेंगे हल्दी पाउडर, धनिया पाउडर, जीरा पाउडर, गरम मसाला और इसे तेल छोड़ने तक भूनेंगे। मसाला अच्छे से भुन गया है, यह तेल भी छोड़ने लगा है। अब हम इसमें डालेंगे भिंडी, जिसे हमने पहले ही फ्राई कर लिया था, और इसे अच्छे से मिला लेंगे। अगर आप इस तरह से bhindi masala बनाते हैं तो जिन्हें भिंडी नहीं भी पसंद है वो भी इसे मांग मांग कर खाएंगे। भिंडी को हमने मसालों में मिला लिया है। अब हम इसे ढककर दो मिनट और पकाएंगे, जिससे कि मसाला भिंडी में अच्छे से मिल जाए। गैस का फ्लेम हम लो कर देंगे। देखिए भिंडी में कितने अच्छे से मसाला मिल गया है। अब हम इसमें डालेंगे अमचूर पाउडर। इसे अच्छे से मिला लेंगे। अब हम गैस बंद कर देंगे। इसे एक सर्विंग बाउल में निकाल लेंगे।
masala bhindi तैयार है। इसे आप रोटी, पूरी, पराठा, चावल किसी भी चीज़ के साथ सर्व कर सकते हो। यह बनाने में बहुत आसान है और खाने में बहुत ही स्वादिष्ट। आप इसे ज़रूर बनाइए। आपको मेरी यह वीडियो कैसी लगी, अपना एक्सपीरियंस नीचे कमेंट सेक्शन में लिख भेजिए। लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। सब्सक्राइब करने के बाद बेल को ज़रूर प्रेस कीजिए, जिससे मेरी आने वाली सभी वीडियो का नोटिफिकेशन आपके मोबाइल पर आ जाए। अगर आप इस वीडियो को फेसबुक पेज पर देखते हैं तो मेरे फेसबुक पेज को लाइक कीजिए, इंस्टाग्राम पर मुझे फॉलो कीजिए। Thank you.